गावस्कर भी खौफ खाते थे गोयल साहब से। लाला अमरनाथ ने उन्हें बॉलिंग के गुण सिखाए, पर बाद में खुद उनके लिए इस बॉलर पर रन बनाना मुश्किल हो गया। विश्वनाथ गावस्कर भी आउट हुए उन पर। खूब विकेट मिले, लेकिन कभी टीम इंडिया में जगह नहीं बना पाए राजेंद्र गोयल। विधांशु कुमार, रोहतक की गलियों में किसी चाय की टपरी पर या किसी दुकान पर सामान सौदा खरीदते हुए अगर आप उस बुजुर्ग से टकरा जाते तो शायद उन्हें कोई साधारण इंसान समझने की भूल कर बैठते। उनसे मिलकर आपको अपने रिटायर्ड पड़ोसी की याद आ जाती, जो जीवन की सांझ में बीते दिनों की याद संजोए खट्टे मीठे किस्से कहानियां सुनाते रहते हैं। जिस बुजुर्ग की बात हम आज कर रहे हैं वो भी रिटायर्ड थे बैंक से, लेकिन उनकी कहानियों में अकाउंट्स के नीरस आंकड़े नहीं बसते थे। बही खातों से इतर जब उनके हाथों में एक सौ पैंसठ ग्राम की क्रिकेट गेंद आई, उन्होंने बाईस गज की पट्टी पर विश्वनाथ और गावस्कर जैसे दिग्गज बल्लेबाजों को भी नाच नचा दिया। उनकी पहचान ही बन गई थी स्माइलिंग असैसिन, यानी मुस्कुराता हुआ कातिल। क्रिकेट की दुनिया उन्हें गोयल साहब के नाम से जानती थी। पूरा नाम था राजेंद्र गोयल। शायद भारत के लिए टेस्ट क्रिकेट ना खेलने वाले सबसे करिश्माई क्रिकेटर। हरियाणा के नरवाना में जन्मे राजेंद्र गोयल को क्रिकेट का शौक स्कूल के दिनों में ही हो गया था। स्कूल क्रिकेट के कैंप में ही उनकी मुलाकात आजाद भारत के पहले कप्तान लाला अमरनाथ से हुई, जिन्होंने राजेंद्र को स्पिन बॉलिंग के कुछ गुण सिखाए। एक इंटरव्यू में राजेंद्र गोयल ने बताया कि कैसे लाला अमरनाथ ने उन्हें अंपायर के पीछे से आते हुए और स्टंप्स के बेहद करीब से गेंद डालना सिखाया ताकि एलबीडब्ल्यू की संभावना बढ़ जाए। उन्हें स्पिन बॉलिंग के बेसिक नियम और बॉलिंग में क्रीज का इस्तेमाल करने की सलाहियत सीनियर अमरनाथ ने ही सिखाई। राजेंद्र गोयल के कई किस्सों में एक उनके करियर की लंबी अवधि से जुड़ा था। उन्नीस सौ अट्ठावन के सीजन में डेब्यू करने वाले गोयल साहब ने उन्नीस सौ चौरासी पिचासी के सत्र में फर्स्ट क्लास क्रिकेट को अलविदा कहा था। इन ढाई दशकों के करियर में उन्होंने क्रिकेट के कई बाप बेटे जोड़ियों को आउट किया। प्रणब राय और पंकज रॉय, एम एल जयसिम्हा और विवेक जयसिम्हा, विजय मांजरेकर और संजय मांजरेकर, ये सब गोयल की स्पिन का शिकार हुए। हाँ, एक और जोड़ी है, या कहें तो पूरा परिवार, जिनके विकेट राजेंद्र गोयल ने लिए, अमरनाथ परिवार। अपने मेंटर लाला अमरनाथ और उनके तीनों बेटों मोहिंदर, राजेंद्र और सुरेंद्र अमरनाथ को उन्होंने पवेलियन का रास्ता दिखाया था। जरा कल्पना कीजिए, डाइनिंग टेबल पर अमरनाथ परिवार क्रिकेट डिस्कस कर रहा है और मोहिंदर कहते हैं, आज मुझे राजेंद्र गोयल ने आउट किया। इस पर महान लाला अमरनाथ जवाब देते हैं, हाँ, उसने मेरा भी विकेट लिया था। वैसे क्रिकेट के पुराने जानकार इस परिवार का सबसे टैलेंटेड बैटर सुरिंदर अमरनाथ को मानते थे, लेकिन ये किसी और दिन की कहानी है।
खैर, स्कूल क्रिकेट से होते हुए गोयल उन्नीस सौ अट्ठावन, उन्नीस सौ उनसठ में पटियाला की रणजी टीम का हिस्सा बन गए। आगे के करियर में उन्होंने साउथ पंजाब, पंजाब और फिर हरियाणा के लिए रणजी ट्रॉफी में हिस्सा लिया। उन्होंने अपना आखिरी मैच उन्नीस सौ चौरासी में हरियाणा की ओर से खेला था। इस दौरान उन्होंने एक सौ सत्तावन फर्स्ट क्लास मैच खेले और साढ़े सात सौ विकेट लिए। उनका बॉलिंग औसत अट्ठारह पॉइंट अट्ठावन का था, यानी हर अट्ठारहवां रन खर्च करने पर उन्हें विकेट मिलता था। अपने 25 साल के करियर में उन्होंने लाला अमरनाथ से लेकर मोहम्मद अजरुद्दीन तक भारतीय कप्तानों को आउट किया था। अपने रनअप में वो स्टंप्स के ठीक पीछे से आते। बॉलिंग में स्पीड पर अच्छा कंट्रोल था, जिसे पढ़ पाना बल्लेबाजों के लिए बेहद मुश्किल। सटीक लाइन और लेंथ की वजह से उनकी गेंद पर बड़े-बड़े बल्लेबाजों के लिए रन बनाना मुश्किल हो जाता। रणजी ट्रॉफी में उन्होंने सर्वाधिक छह सौ सैंतीस विकेट लिए। दूसरे नंबर पर रहने वाले एस वेंकट राघवन ने उनसे 107 विकेट कम लिए हैं। इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि राजेंद्र गोयल की बॉलिंग कितनी असरदार थी। उन्होंने इकलौता अनऑफिशियल टेस्ट सीलोन के खिलाफ 1964 में खेला था और दूसरी पारी में उन्होंने चार विकेट चटकाए थे। सुनील गावस्कर ने अपनी किताब आइडल्स में लिखा है कि उन्हें सबसे ज्यादा खौफ किसी गेंदबाज का रहा तो वो थे राजेंद्र गोयल। कभी भी गोयल की गेंदबाजी के सामने सहज नहीं हो सके गावस्कर। दलीप ट्रॉफी में जब वो नॉर्थ जोन के खिलाफ खेल रहे थे तो बिशन सिंह बेदी से ज्यादा डर उनकी टीम को राजेंद्र गोयल से था। एक अखबार को दिए इंटरव्यू में बेदी ने भी गोयल साहब की जमकर तारीफ की और कहा कि वो उनको बहुत ऊंचा आंकते हैं। बेदी बोले, उनकी टीम की बैटिंग मजबूत नहीं होती थी, इसके बावजूद वो घबराते नहीं। उन्होंने कभी अपने लिए फील्ड भी नहीं मांगी। सचमुच वो किसी कप्तान के लिए शानदार खिलाड़ी थे। उन्होंने मुझसे पहले खेलना शुरू किया और मेरे बाद तक खेलते रहे। लेकिन इतना लंबा करियर होने के बावजूद राजेंद्र गोयल को कभी भारत के लिए खेलने का मौका नहीं मिला। इसका कारण भी बिशन सिंह बेदी, चंद्रशेखर, प्रसन्ना और वेंकट राघवन थे। जिस दौर में ऐसे स्पिनर्स एक साथ खेल रहे हों, वहां किसी और को चांस कैसे मिल सकता था। हाँ, एक बार गोयल साहब को मौका जैसा मिला था जब 1974 में बेदी को अनुशासन के आधार पर टीम से बाहर बिठाया गया। तब राजेंद्र गोयल का नाम टीम में शामिल हो गया था। उनको इस सिलेक्शन का बिल्कुल भी अनुमान नहीं था। टेस्ट खेलने के लिए उन्हें नए जूते, नया बल्ला और नई किट खरीदनी पड़ी। लेकिन वेस्टइंडीज के खिलाफ इस सीरीज में लेफ्ट आर्म बेदी की जगह लेफ्ट आर्म बॉलर गोयल को ना लेते हुए अंतिम 11 में दो ऑफ स्पिनर्स को शामिल कर लिया गया। भारतीय टीम में खेलने के लिए सबसे करीब यही मौका था राजेंद्र गोयल के पास, जो जाया हो गया। गावस्कर ने बाद में अंदेशा जताया, गोयल को इसलिए पिक नहीं किया गया कि कहीं वो खूब सारे विकेट न चटका दें और बाद में बेदी की ही टीम में वापसी मुश्किल हो जाए।
इन सब के बावजूद गोयल साहब के मन में कोई मलाल नहीं था। बेदी के साथ एक मुलाकात में उन्होंने कहा, अच्छा हुआ कि मैं आपकी तरह सुपरस्टार नहीं हूं, वरना सारा दिन फोन उठाने में ही बिता देता। गोयल साहब ने अपने मुंह से तो कुछ कहा नहीं, लेकिन सिलेक्टर्स की तरफ से एक फोन आने का इंतजार उन्हें अपने 25 साल के करियर के आखिरी दिनों तक रहा।